Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की रेसिपी में मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल पुलाव की रेसिपी लेकर लाई हूँ, जो प्रेशर कुकर में बनाएंगे और बहुत ही खिला खिला बनेगा। आप इसे ट्रैवल में ले जाएं, लंच में करें या आप इसे डिनर में भी बनाकर जब मन करे तभी आप इसे खा सकते हैं। जिसके लिए मैंने बासमती राइस लिया है, इससे पुलाव बहुत खिला खिला भी बनेगा और खाने में थोड़ा अच्छा भी लगेगा। वरना आप जो राइस पसंद करते हैं आप उसी राइस को ले लें। और मैंने दो से डेढ़ कप मैंने राइस लिया है, इसको मैंने पानी में डालकर सोक कर लिया है। पहले अच्छे से वॉश कर लें, फिर सोक कर दें। उसके लिए कुछ सब्जियां ली हैं, आलू, गाजर, बीन्स और मैं अदरक और प्याज को कट कर लूँगी। मैंने मटर भी लिया है, उसको छील कर अच्छे से वॉश कर लिया है। अब डालेंगे हम इसमें ऑयल। ये मैं सनफ्लावर ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। इसमें जाएंगे कुछ खड़े मसाले, तेज़पत्ता है, जावित्री है, दालचीनी, बड़ी इलायची, चक्री फूल, लौंग और काली मिर्च। डालने के साथ ही इसमें अदरक और लहसुन को मैंने ग्रेट किया था पतले वाले ग्रेटर से। इसके साथ ही इसमें प्याज जाएगा। प्याज का कलर आने का वेट नहीं करेंगे, थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो जाएगा तो इसमें हम सब्जियां ऐड करेंगे, क्योंकि प्याज अगर ज़्यादा भुन जाएगा तो वो बिरयानी का मतलब पुलाव का कलर थोड़ा ब्लैकिश में आ जाएगा। तो इसलिए हल्का सा गोल्डन हो जाए तो हम इसमें ऐड कर देंगे आलू और गाजर। इसको भी अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। इसके साथ ही मैं थोड़े से काजू डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, थोड़ा बच्चों को पसंद आता है इसलिए ऐड कर रही हूँ कि आराम से खा लें वो। अच्छे से मिक्स करें इन सभी चीज़ों को। अब इसमें ऐड करेंगे हम दो बड़ कटे हुए टमाटर और इसमें हम मटर और बीन्स डाल देंगे। इसको भी अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें स्वाद के अनुसार, अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे। मैं इसमें तीन छोटे चम्मच ऐड कर रही हूँ नमक। नमक इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा है क्योंकि चावल भी जाएगा तो बैलेंस हो जाएगा। अब इसमें कुटी हुई लाल मिर्ची, धनिया पाउडर और अपना फेवरेट इसमें बिरयानी मसाला ऐड कर दें या इसमें आप गरम मसाला डाल दें, बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आएगा। अच्छे से मिक्स करें। अब इसमें सोक किए हुए राइस ऐड कर देंगे। राइस को भी हम इसी तरह मसाले और सब्जियों के साथ दस मिनट के लिए कुक करेंगे और हल्के हाथों से चावलों को चलाएंगे जिससे चावल टूट ना जाएं। चावल थोड़े से पतीले में बच चुके हैं, इसको मैं पानी के साथ ऐड कर दूंगी। अच्छे से मिलाएं राइस को। देखिए फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे को अच्छा लगता है कि अगर आप मेरी रेसिपी देखना पसंद करते हैं तो मैं मोटिवेट होती हूँ कि जिससे मैं और भी ज़्यादा अच्छी अच्छी रेसिपी आपके लिए लेकर आऊँ। तो पानी भी हम बिल्कुल लेवल का डालेंगे, जिससे चावल भी पहले से सोक किए हुए हैं और सब्जियां भी भूनते भूनते पक चुकी हैं।
एक विसिल आने तक इसे प्रेशर कुक कर लें और फिर विसिल निकाल लें तुरंत ही, क्योंकि ज़्यादा इसे विसिल मतलब इस देंगे तो ये ज़्यादा ही गल ना जाए। तो मैंने निकाल लिया, इसमें हरा धनिया मिला लें, आप पुदीना भी मिला सकते हैं, मेरे पास पुदीना नहीं था अभी तो मैंने इसमें धनिया मिलाया है। आप चाहे तो प्रेशर कुकर का ना सारा राइस एक साथ निकाल लें कि जिससे ये ज़्यादा पककर ओवर कुक ना हो जाए। और मैं तो अभी सर्व कर रही हूँ तो मैं इसे हल्के हाथों से मिलाकर राइस को दही के साथ, प्लेन दही है और लाल वाली जो चटनी आती है ना लहसुन और टमाटर की, वो लिया है, उसके साथ ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप ज़रूर बनाएं और खाएं। तो जैसे मैंने कहा है, आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो प्याज के लच्छे के साथ इसको खाइए, बनाइए लंच और डिनर में। और तब तक के लिए बाय बाय।